हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का आपके अपने YouTube channel maths by Jitendra Kumar में स्वागत है। चलिए हम एग्जाम्पल कर रहे थे, पिछले टर्म पे हमने 20 एग्जाम्पल किया था, ठीक है। आज हम 22 करेंगे। वैसे तो बुक में 22 का सेकंड पार्ट छपा हुआ, 22 का सेकंड पार्ट नहीं है, 22 ही एग्जाम्पल है ये, ठीक है। तो ये सोल्व करना हमें, solve by the method of variation of parameter से इसको सोल्व करना, ठीक है। तो 21 भी आसान एग्जाम्पल है, वो हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब हम 22 एग्जाम्पल करेंगे। चलिए ध्यान दीजिए सब इधर, इसका सॉल्यूशन देखिए। ये दे रखा, सोल्व किससे करना है, method of variation of parameter से सोल्व करना। तो सोल्व करने के लिए सबसे पहले जो गिवन है उसको लिख लेंगे। गिवन, गिवन क्या है ये, d two y by d x square plus n square y बराबर सेक एन एक्स, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, d square plus n square into y बराबर सेक एन एक्स, ठीक है। उसको इक्वेशन मान लीजिए ऊपर। फर्स्ट सबसे पहले इसकी ऑक्सिलरी इक्वेशन निकालिए। ऑक्सिलरी इक्वेशन तुम्हें मालूम है क्या होती है इसकी। ऑक्सिलरी इक्वेशन के लिए d की जगह m रख देते हैं, m square plus n square equal to zero आ जाएगा। M की वैल्यू निकाल लेंगे तो ये आ जाएगी zero plus minus n i निकाल आ जाएगी। कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन निकालिए इसका, कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन बोलिए कितना आएगा, c one cos n x plus c two sine n x. और सोल्व किससे करना हमें, method of variation of parameter से सोल्व करना। तो इसे सोल्व करने के लिए, इसे सोल्व करने के लिए लेट y बराबर देखिए क्या मानते हैं, जो कांस्टेंट सी वन है उसकी जगह क्या मानते हैं, a, ए आ जाएगा तो a cos n x plus c two की जगह b मान लेते हैं, b साइन एन एक्स, ठीक है। तो ये सॉल्यूशन आ जाएगा इसका, be the solution, be the complete solution, be the complete solution हमने मान लिया ही, be the complete solution, complete solution of given equation, of given equation, of given equation where, जहां a और b क्या है, ये function of x, where capital A and capital B are क्या है, ये फंक्शंस ऑफ x हैं, आर फंक्शंस ऑफ x, ठीक है। इसको इक्वेशन सेकंड मान लेना, इसको इक्वेशन क्या मान लेना, सेकंड। चलिए सेकंड का फिर इसके बाद डिफरेंशिएशन करते हैं। डिफरेंशिएशन करते हैं किसका, सेकंड इक्वेशन का। Differentiation second with respect to x कर दीजिए डिफरेंशिएशन, तो ये आ जाएगा d y by d x बराबर ए को तो ऐसे ही रखेंगे, कोस का करेंगे तो माइनस के कितना आ जाएगा, sine n x into n plus cos n x को ऐसे ही रखेंगे, ए का करेंगे तो कितना d A upon d x, इसका भी फर्स्ट सेकंड से कर दीजिए, बी को ऐसे ही रखना, साइन एन एक्स का कितना डिफ्रेंशिएशन होता है cos n x into n plus sine n x को ऐसे ही रखना, साइन एन एक्स को ऐसे ही रखेंगे तो ये कितना आ जाएगा डी बी बटे डी एक्स आ जाएगा। तो ये d y by d x बराबर minus a into sine n x plus, ठीक है, एन भी तो है इसके साथ, a n, a n sine b x plus b n cos n x plus cos n x into d A बटे d x plus sine n x, sine n x into d b बटे डी एक्स। तो किसकी वैल्यू आ गई ये d y by d x की वैल्यू आ गई, ठीक है। अब देखिए हम इसमें किस तरीके से चुनते हैं इसको, ठीक है। चलिए इतना नोट कर लीजिए पहले, ठीक है, इतना नोट कर लीजिए। चलिए देखिए आगे ए और बी किस तरीके से छांटते हैं, तो लिख देंगे let us, let us choose A and B such that, such that, देखिए कैसे छांटते हैं ए और बी को, ठीक है, इस तरीके से छांटते हैं कि ये सारा जीरो हो जाए, यानी कि क्या जीरो आ जाए, cos n x, cos n x into d A बटे डी एक्स है, ये कितना है भैया, डी ए बटे डी एक्स, डी ए बटे d x plus sine n x into d B बटे डी एक्स बराबर जीरो। इसको इक्वेशन क्या मान लेंगे, सेकंड मान लेंगे। देन यदि इसको जीरो के बराबर रखेंगे, देन जब ये सारा जीरो हो जाएगा तो d y by d x देखिए कितना आएगा, देन तब d y by d x किसके बराबर आएगा, minus a n Sine n x plus b n cos n x के बराबर आएगा। इसका भी डिफ्रेंशिएशन करके, इसका डिफ्रेंशिएशन करके d two y by d x square निकालते हैं और इसको इक्वेशन फर्स्ट में रख देते हैं d two y by d x square की वैल्यू, ठीक है। तो बताइए कितना डिफ्रेंशिएशन कर दीजिए इसका ही विद रेस्पेक्ट टू एक्स। तो d two y by d x square, d two y by d x square बोलिए कितना आएगा, माइनस ए एन को तो ऐसे ही रखेंगे, साइन एन एक्स का बोलिए cos n x, cos n x into n plus sine n x को ऐसे ही रखेंगे, ए एन का करेंगे, ठीक है, माइनस तो आएगा ही आएगा, डी ए बटे डी एक्स हो जाएगा, डी ए बटे डी एक्स और इनटू में एन भी आएगा, इसका भी फर्स्ट सेकंड से कर दीजिए। चलिए बी एन को ऐसी रखना, बी एन को ऐसी रखना, कोस एन एक्स का बोलिए, कोस एन एक्स का sine n x into n plus cos n x को ऐसी रखिए, कोस एन एक्स को ऐसी रखिए, इसका करिए डी बी बटे डी एक्स इंटू कितना आ जाएगा, एन आ जाएगा, ठीक है। अब ये वैल्यू कहाँ रखनी होगी, तो मैं इक्वेशन नंबर फर्स्ट में रख दीजिए, ठीक है ना। चलिए तो फर्स्ट में रख दीजिए किस किस की वैल्यू, एक तो इसकी value putting the values, putting the values of, putting the values of d square y by d x square and y in equation first में रख दीजिए। चलिए पहले इसका मान रखिए, चलिए रख दीजिए पहले d two y by d x square का मान रख दीजिए। इक्वेशन नंबर फर्स्ट देखना क्या थी, इक्वेशन नंबर फर्स्ट देख लीजिए एक बार क्या थी, हमें ना ए और बी का मान निकाल के, ठीक है, इक्वेशन नंबर फिर हमें किस में रखना, ए और बी का मान निकाल के, अच्छे सेकंड नहीं होगी ये थर्ड होगी, इक्वेशन नंबर थर्ड होगी, सेकंड तो हमने पीछे मान ली थी, ठीक है। सेकंड में तो रखने ही है हमें, ए और बी के मान कहाँ रखने हैं, सेकंड में तो रखने ही है। सेकंड क्या थी बताना जरा, y बराबर ए कोस एन एक्स थी और b बराबर b into sine n x, यही तो कंप्लीट सॉल्यूशन था, यही तो जनरल सॉल्यूशन था, ठीक है। ए और बी के मान निकाल के इसमें रखने तो इसका सॉल्यूशन आ जाएगा। तो ए और बी का मान निकालने के लिए देखिए कैसे निकलेगा ए और बी का मान। चलिए ये वैल्यू किस में रख दीजिए, आ, ये दोनों वैल्यू इक्वेशन नंबर फर्स्ट में रख दीजिए। फर्स्ट इक्वेशन जरा देखना क्या थी, फर्स्ट इक्वेशन थी d two y by d x square, d two y by d x square plus n square y था और बराबर सेक एन एक्स था ना शायद, सेक कितना था, एन एक्स के बराबर था। चलिए ये मान रखिए, ये रहा d two y by d x square का मान रख दीजिए। चलिए d two y by d x square का मान रखिए, ठीक है। तो चलिए मान रखिए d two y by d x square का मान, हाँ ये वाला मान यहाँ रख दो इसमें, तो ये माइनस के कितना भाई, ये माइनस के ए एन, ये रहा है ना, माइनस के ए एन कोस, अच्छा एन स्क्वायर हो जाएगा, एक एन और है, ए एन स्क्वायर ही तो हो जाएगा, a n square into cos n x plus नहीं माइनस, माइनस एन को चलो पहले लिख लो, साइन एन एक्स लिख दीजिए, sine n x into d a बटे डी एक्स, डी ए बटे d x plus b n square तो आएगा, प्लस कितना b n square into sine n x plus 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 n into cos n x into d b बटे d x plus n square. जरा y का मान देखना भाई क्या था, y बराबर क्या था, y बराबर था a cos n x plus b sine n x, रख दो a cos n x plus n square के आगे भी गुना होएगी, बी साइन एन एक्स बराबर किसके है, बराबर कहाँ थी इक्वेशन फर्स्ट, अच्छा वो तो क्या था शायद सेक एन एक्स था, सेक एन एक्स ही तो था। कुछ कटता हो तो काट दीजिए, कुछ कटता हो तो काट दीजिए, a n square cos n x cut जाएगा, बी एन स्क्वायर भी माइनस आना चाहिए था, देखते हैं भैया माइनस आना चाहिए था, ये तभी तो कटेगा। यहाँ पे देखिए बी एन को ऐसी रखा, कोस एन एक्स का डिफरेंशिएशन कितना होता है, माइनस साइन एक्स होता है और इंटू एन आएगा, कोस एन एक्स को अब ठीक है माइनस का है ये, तभी तो कटेगा, ठीक है। ये भी भैया कैंसिल हो जाएगा, जब ये कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा क्या, ठीक है, ये बच गया माइनस के एन, माइनस के n sine n x, sine n x d a बटे d x plus n into cos n x डी बी बटे डी एक्स बराबर sec n x. Equation number क्या मान लीजिए इसको, चार मान लीजिए, इक्वेशन नंबर फोर मान लीजिए। अब इन दोनों को सोल्व करिए। इन दोनों को सोल्व करने के लिए, ठीक है, चलिए इसमें डी बी बटे डी एक्स कैंसिल होना चाहिए, तो इसमें ना एन से मल्टीप्लाई कर दीजिए। इक्वेशन थर्ड में एन से मल्टीप्लाई कर दीजिए और कोस एन एक्स से। देखिए ज़रा क्या करेंगे, इक्वेशन थर्ड में मल्टीप्लाई करिए एक तो एन से और एक कोस एन एक्स से और माइनस कर दीजिए, ठीक है। Equation number, equation number four में किससे गुना करनी पड़ेगी, साइन एन एक्स से घटा दीजिए, घटा के डी ए बटे डी एक्स आएगा, डी ए बटे डी एक्स आएगा तो ए का मान आ जाएगा। गुना करना भैया एन से करना इसमें, तो ये आएगा n n cos in cos square n x into d A बटे डी एक्स। कोई बात समझ में आई या नहीं आई है? थर्ड में मैंने एन से कोस से गुना कर दी तो यही आएगा, बिल्कुल यही आएगा। और जब इसको घटाना प्लस का ही तो आएगा, माइनस माइनस प्लस, एन तो है ही ये, साइन की गुना करूँगा तो साइन स्क्वायर एन एक्स हो जाएगा और डी बी बटे डी एक्स वाले तो कैंसिल हो जाएंगे, और यहाँ जीरो और माइनस फोर में किससे गुना करनी है, ये सेक एन एक्स तो है ही, सेक एन एक्स तो है ही, और गुना करनी किससे, साइन एन एक्स से, साइन एन एक्स, इसे एक बटे कोस लिख के कोट हो जाएगा ये, तो डी ए बटे डी एक्स भी तो है इसमें, कितना भी है भैया, डी ए बटे डी एक्स, एन कॉमन लेंगे, डी ए बटे डी एक्स कॉमन ले लेंगे, cos square n x plus sine square n x one हो जाएगा, तो एन इंटू डी ए बटे डी एक्स बचेगा बराबर माइनस की टेन एन एक्स बचेगा, ठीक है। तो यहाँ से किसका मान निकल जाएगा, डी ए बटे डी एक्स का मान निकल जाएगा। चलिए डी ए बटे डी एक्स का मान कितना आ जाएगा, माइनस की one upon n into tan n x, tan n x, यहाँ से ए का मान निकल जाएगा, ठीक है। चलिए इतना नोट करिए, किसका मान निकल जाएगा यहाँ से, ए का मान।
हमें तो ए और बी का मान निकालना है ना। चलो इसका इंटीग्रेट, इसको इंटीग्रेट कर दीजिए, इसको नहीं मिटाऊंगा। चलिए डी बी बटे डी एक्स की भी मुझे जरूरत पड़ेगी। डी ए बटे डी एक्स का मान रख के इसमें तो डी बी बटे डी एक्स निकल जाएगा, तो उससे बी निकल जाएगा, और ए और बी के मान कहाँ रख देंगे, सेकंड इक्वेशन में रख देंगे, तो इसका सॉल्यूशन आ जाएगा। चलिए इसको इंटीग्रेट कर दीजिए, इंटीग्रेट करिए इसको, इंटीग्रेटिंग। चलिए इंटीग्रेट करेंगे तो a बराबर ए बराबर minus one upon n, tan x का इंटीग्रेट, टेन एन एक्स का इंटीग्रल बोलिए, टेन एक्स का होता है log sec एन एक्स बटे एन आएगा, और कोस में भी होता है, कोस में माइनस आता है, चलो माइनस शुरू में है, माइनस माइनस प्लस भी हो जाएगा। भाई इसका जो इंटीग्रल तुम्हें याद होगा, टेन एन एक्स का इंटीग्रल दो होते हैं, एक तो तुम लिख सकते हो log sec एन एक्स बटे एन, और इसका माइनस में भी लिख सकते हो log कोस एन एक्स बटे एन। तो मैं ये वाला लिखूंगा क्योंकि माइनस शुरू में आ रहा, माइनस माइनस प्लस भी हो जाएगा, तो माइनस माइनस क्या हो गया, ये प्लस हो गया, one upon n into log cos n x आ जाएगा। तो ए का मान आ गया, ए का मान आ गया, और प्लस सी वन भी तो जुड़ेगा, प्लस चलिए सी वन जोड़ दिया। अब डी ए बटे डी एक्स का मान यहाँ रख दो थर्ड में, तो डी बी बटे डी एक्स आ जाएगा। भैया putting the value of, putting the value of, value of किसकी, डी ए बटे डी एक्स की कहाँ रख दीजिए, इन इक्वेशन थर्ड में रख दीजिए। चलिए थर्ड में रख दो, कोस एन एक्स तो है ही, कोस एन एक्स तो है ही, डी ए बटे डी एक्स का मान minus one upon n into tan n x plus sine n x into d b बटे डी एक्स। ठीक है, फॉर्मूला तो याद ही होंगे, तो चलो मिटा देता हूँ इसको। डी बी बटे डी एक्स बराबर जीरो कोस बटे साइन, ठीक है, इसको बराबर से उधर ले जाओ, sine n x d b बटे डी एक्स, डी बी बटे d x minus minus plus हो जाएगा कोस एन एक्स साइन, इसका टेन का फॉर्मूला खोलो, साइन एन एक्स बटे कोस एन एक्स ही तो आएगा ना, टेन का फॉर्मूला खोलेंगे, कोस एक्स बटे साइन एन एक्स, कोस से कोस कट जाएगा, ये साइन भी कट जाएगा, ठीक है। तो डी बी बटे डी एक्स ही बता दो क्या आ जाएगा, डी बी बटे डी एक्स तो वन अपॉन एन आ गया। इंटीग्रेट कर दीजिए इसको, इंटीग्रेट कर दीजिए, इंटीग्रेटिंग बी बराबर one upon n x plus क्या आ जाएगा, सी टू आ जाएगा। ए और बी का मान कहाँ रख देंगे, सेकंड इक्वेशन में रख देंगे, तो इसका सॉल्यूशन आ जाएगा। चलिए नोट करिए, आगे से मिटा के आगे करूँगा।
चलिए तो पुट कर दीजिए, putting the values of a and b, putting the values values of a and b, of a and b कहाँ रखनी है हमें? इक्वेशन नंबर सेकंड याद है ना क्या थी सेकंड इक्वेशन, क्या थी भैया? Y बराबर था a cos n x plus b sine n x ही तो था। तो ये सॉल्यूशन आ जाएगा y बराबर a का मान रखना, कहाँ चला गया a, कहाँ चला गया a बराबर ये रहा one upon n square, one upon n square log cos n x plus c one into में कितना cos n x plus b का मान बताना एक्स बटे एन, एक्स बटे n plus c two into sine n x. तो y बराबर कितना आ जाएगा, गुना करना c one cos n x plus c two plus c two कितना plus c two sine n x आ जाएगा। ठीक है, तो गुना कर दीजिए इनकी, कोस की करेंगे तो ठीक है, मैंने कर दी c one cos n x, फिर चलो इसे लिख लो c two sine n x. ठीक है, इसकी इसमें भी गुना करेंगे तो वो प्लस का कितना भैया one upon n square into cos n x into log cos n x, और बोल दीजिए इसमें कर लेंगे प्लस का कितना एक्स बटे n into sine n x, sine n x, ये आंसर आ गया। ठीक है, तो आंसर चेक कर लीजिए इसका। ठीक है, ठीक है, आंसर बिल्कुल करेक्ट है। चलिए बाकी नेक्स्ट टर्न पर करेंगे। Thank you very much.